तो हेलो सुपर फ्रेंट्स तोयर कैसी है हमारी सुपर पब्लिक तोयर आज की जो हमारी कमपेरिजन वीडियो है वो एक गोड और एक अर्थ के सबसे पौरफूल सुपर हीरो के बीच में है तो इस वीडियो में एक तरफ है रिवन किंग थोर और दूसरी तरफ है all new century तो इस कमपेरिजन में हम देखेंगे इनका ओरिजिन और इनकी पार थेंगे की इन दोनों में से कौन ज्यादा पौरफूल है तो इस कमपेरिजिन वीडियो को स्टार्ट करते है सबसे पहले बात कर है एंड उसको अपने बोडी में इजक्ट करते ही वो convert हो जाते है century में और उनको मिलती है god-like powers and उनको कुछ टाइम बात पता चलता है कि century की एक dark side भी है जिसका नाम है void and void century का बिल्कुल ही उल्टा होता है जहाँ sentry अच्छाई का साथ देता है वहीं वोईड बुराई का साथ देता है और रोबर्ट का एक फ्रेंड होता है बिली वो भी रोबर्ट के ही जैसी एक सूपर सोल्जर सिरम त्यार करते है बट उसको अपनी बोडी में इजक्ट करते ही वो sentry से भी ज्यादा पौरफुल बन जाते है और दूसरी तरफ रोबर्ट को समझ जाता है कि sentry वोईड और वो खुद एक ही personality है इसलिए वो खुद को sentry को और वोईड को आपस में मग कर लेते है और बन जाते है all new sentry and all new sentry अर्थ का अब तक का सबसे powerful superhero भी कहा गया है तो अभी देखते है all new sentry की powers को तो ये महशप है वोईड और सेंटरी का तो इसके पास वो सारी power है जो कि वोईड और सेंटरी के पास है then इसके पास है molecule manipulation, superhuman strength, superhuman stamina, superhuman speed, superhuman reflexes, regenerative healing factor, light manipulation, darkness manipulation, complete invulnerabilities, pacinic power, flight, enhanced senses, matter manipulation, energy absorption and projection immortal है पूरी तरह से यानि की God के अलावा इसको और कोई नहीं मार सकता है teleportation की power रखता है, telepathic power रखता है, astral projection कर सकता है, weather को manipulate कर सकता है, invasibility की power रखता है mind and thoughts को projection की power करता है, and shape shifting कर सकता है, superhuman durability रखता है, mind control resistance है यानि कि इस पे mind control powers का कोई असर नहीं होता है, reality को wrap कर सकता है, लेकिन mid tire में power को best roll कर सकता है resurrection, life control, soul manipulate कर सकता है, touch to death जैसी powers रखता है, and energy and attacks को किसी भी तरह के reflect कर सकता है aura detection कर सकता है, empathy and emotions को भी manipulate कर सकता है, intellect and super healing factor रखता है and all new century black tint particles को void के जैसे अपनी body से produce कर सकता है, जो कि she hulk की हड़ियां तोड़ने जितने power तो रखता ही है और इसको earth 616 का यकिनन सिर्ट से powerful superhero भी कहा गया है, तो अभी चलते है इसी के opponent, Rune King Thor की तरफ तो ये time चर रहा था Ragnarok का, जहां Odin already ही मर चुके थे and Thor अब एसकार्ट का नया राजा था and Loki ने Mionier की ही एक copy बना ली थी सर्टर की help से, तो Loki के पास अब Thor जैसा hammer था, army थी and उसके childrens थे और सर्टर था, जो कि उसकी help कर रहे थे, एसकार्ट को destroy करने में, Venhela and Venham को छोड़ कर, जहां Loki अपना राज चलाना चाता था ultimately ये एसगार्ट का आंत था, धीरे धीरे थोड़ को एहसास हो रहा था, कि वो अपने लोगों को बचाने में नाकाम हो रहा है यहां तक कि उसका hammer भी तूट चुका है, और वो अब बहुत ज़ादा कमजोर भी हो गया है तभी थोड अपने फादर ओडिन के रास्ते में चलने का decide करता है, और ओडिन फोर्स उसको guide करती है और ओडिन फोर्स के कहने पर ही, वो अपनी दोनों आखे मीमिर के कोई में डाल देता है और तभी मीमिर के कोई से जादुई पानी बाहर आता है एंड ओडिन फोर्स के कहने पर ही थोर उस पानी को पीता है एंड अपनी आँखों में लगा लेता है जिस वाज़े से थोर ने एसगार्ड का वो सभी पीछे की घटनाओं को जान लिया जिने की वो नहीं जानता था एंड वो अब इस सचाई से भी रूबरू हो चुका था कि रैगनरोक एक एंडलेस साइकल है जिसको रोकना बहुत जादा मुश्किल है एंड अब थोर वही कर रहा था जो कि ओडिन फोर्स उससे करने को कह रही थी वो बहुत जादा तूट चुका था एंड ओडिन फोर्स के कहने पर ही वो अपने को वर्ल्ट ट्री से लटका देता है जब तक कि उसकी मौत नहीं आ जाती एंड थोर अब अपने फादर की साउल से इस तरह जुड़ चुका था कि उसको दुनिया में मौजूद हर रचना का ग्यान हो रहा था एंड थोर अब पास्ट एंड फ्यूचर को देख सकता था परजन टाइम को कंट्रोल कर सकता था एंड वो एक्टम, मॉलिक्यूल, क्वांटम, स्ट्रक्चर एंड हर तरह के आर्की स्ट्रक्चर को देख सकता था एंड वो life को create कर सकता था एंड destroy भी कर सकता था तो थोर को अब universe में मुझूद हर तरह का ग्यान मिल चुका था एंड रियोन magic ने उसे हर living organism and human का future दिखाया एंड वो world tree से नीचे गिर जाता है एंड अब थोर को मौत बुला रही होती है थोर अब help पहुंच जाता है जहां हैला का राज चल रहा है और वहां से थोर निकल नहीं पाता है बट ओडिन के मरने के बाद भी ओडिन की साउल अपने बेटे के help के लिए आ जाती है ओडिन की साउल थोर को health से बहुत उपर एक अंधकार में ले जाती है जहां कोई नहीं होता तब दो रेवन्स थोर को एक ऐसी जगा ले जाते है जहां एसकार्ट के गोड्स के गोड्स रहा करते थे और उन एसकार्डियन गोड्स के गोड्स के और थोर के बीच में कुछ पहसबाजी होती है तब थोर रियोन मैजिक की वज़े से अपने को टेलिपोर्ट कर देता है तो अभी बात करते हैं रियोन किंग थोर की पावस की तो ये एक नाई ओमनी पोटेंस बिंग है लो टायर में इसके पास है ओडिन फोर्स, रियोन मैजिक, रियालेटी रैपिंग, मिद टायर में युनिवर्स को मैनुपलेट कर सकता है Cosmic Energy Manipulation, Sub Atomic Manipulation, Space Manipulation, Soul Manipulation, Time Manipulation, Matter Manipulation, Mind Control Power, Telepathic Power, Genius Level Intelligence and Immortal है पूरी तरह से Manipulation, Speed of Flight से फ्लाइट उड़ने की ताकत रखता है, Infinite Speed रखता है और यह नाई Omnisecant है और इसके पास है Cosmic Average की पावर, Preconciation, Supernatural Sense, Supernatural Sight, Telescopic Sight, Microscopic Sight, Super Hearing Factor and Super Healing Factor Then, इसने Mangret को अपने सिर्फ एक हाथ से हरा दिया था, जिसको की Odin भी नहीं हरा सकते थे तो यार, अभी मैंने आपको इनका Origin and इनकी Powers तो बता ही दी है, तो अभी देखते हैं इस Battle का Final Result, देखते हैं कि इन दोनों के Comparison में कौन ज्यादा Powerful है तो एक तरफ है Rion King Thor, जिसके पास है Life को Create and Destroy करने की Ability, तो वहीं दूसरी तरफ है All New Sentry, जिसके पास है Touch to Death चैसी Powers and Life को Create करने की Ability और अगर मुझे इस Battle में किसी को अपना Vote देना ही है, तो मैं अपना Vote Rion King Thor को दूँगा, विकोज वो एक नई Omnipotence Being है, भले ही Low Tair में है, लेकिन फिर भी तो है तो है ना भाई यार, है ना, और इन दोनों के पास Reality Rapping की Power है, भले ही उसकी कुछ Limit है, लेकिन इन दोनों के कि इस Battle में किसको Winner होना चाहिए था, में भी कई लोग कहेंगे कि All New Sentry हो सकता है, तो आप लोग अपना Opinion Please Comment Box में लिख दो, अच्छी लगी वीडियो तो इसको Like करो, चैनल पर पहली बार आए हो, तो Subscribe करो and Thanks for Watching